हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम जो पढ़ने वाले हैं वो है function of a complex variable. तो आज से हम कॉम्प्लेक्स वेरिएबल का स्टार्ट कर रहे हैं और उसमें हम पहले सबसे पहले टॉपिक जो है वो है function of a complex variable. तो फ्रेंड्स, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल क्या होता है पहले हम ये पढ़ेंगे। कॉम्प्लेक्स वेरिएबल होता क्या है। X plus iota y is a complex variable and it is denoted by Z. X plus iota y जो टर्म में होता है उसको हम कॉम्प्लेक्स वेरिएबल कहते हैं, जहाँ पे आयोटा की वैल्यू क्या होती है, रूट माइनस वन, यानी कि ये एक इमेजिनरी नंबर होता है, आयोटा एक इमेजिनरी नंबर होता है। तो एक्स प्लस आयोटा वाई, जहाँ पे हम कहते हैं एक्स जो है एक इसका रियल पार्ट है और वाई जो है कॉम्प्लेक्स नंबर का इमेजिनरी पार्ट है। अब इसको हम अगर पोलर फॉर्म में शो करना चाहें तो पोलर फॉर्म में इसको करते हैं हम शो, एक्स बराबर r cos theta plus iota sine theta, ये हमारे पास इसकी पोलर, पोलर फॉर्म है। और ये जो फॉर्म है ये है हमारे पास कार्टेशियन फॉर्म, यानी जेड बराबर एक्स प्लस आयोटा वाई, ये फॉर्म जो है ये कार्टेशियन फॉर्म है। और अगर एक्सपोनेंशियल फॉर्म में इसको शो करना होता है तो जेड बराबर होता है हमारे पास आर ई की पावर आयोटा थीटा, क्योंकि ई की पावर आयोटा थीटा बराबर होता है हमारे पास cos theta plus iota sine theta. तो यहाँ से हमें ये आ जाता है हमारे पास एक्सपोनेंशियल फॉर्म में। अगर इसको हम टू डी ग्राफ पे हम शो करना होता है तो इस तरह से हम इसको शो करते हैं, जैसे ये एक्स की वैल्यू या वाई की वैल्यू, तो ये हमारे पास एक्स एंड वाई, तो एक्स और वाई ये कोई हमारे पास वेरिएबल है, ये कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, उसको इस तरह से शो कर रहे हैं। अगर हम इसको पोलर फॉर्म में शो करते हैं तो पोलर फॉर्म में हमारे पास अगर जैसे यहाँ पे पोलर फॉर्म में इसकी कोई नंबर है r cos theta plus iota sine theta ये है, तो वहाँ पे आर जो होती है वो उसकी ओरिजिन से लेंथ होती है और थीटा उसके बीच का कोण होता है, एंगल होता है। तो इस तरह से r cos theta plus iota sine theta इस फॉर्म को शो कर रहा है, इस पॉइंट को, इस पॉइंट का जो पॉइंट है जो r cos theta plus iota sine theta, ये पॉइंट है। अब फ्रेंड्स इसमें आता है function of a complex variable. Complex variable function क्या होता है? F z is a function of complex variable z. यानी जेड क्या है हमारे पास, हमने पहले ही थोड़ी देर पहले ही देखा था, जेड क्या है हमारे पास एक्स प्लस आयोटा वाई को हम जेड से डिनोट करते हैं। तो एफ जेड जो होगा वो फंक्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स वेरिएबल होता है and it is denoted by omega. इसको ओमेगा से शो करते हो, ओमेगा बराबर ओमेगा या डब्ल्यू कुछ भी बोल सकते हो फ्रेंड्स, जो आपके मन में हो। ये वैसे ओमेगा से शो करते हैं, ओमेगा बराबर एफ जेड, एफ जेड बराबर यू प्लस आयोटा वी, जहाँ पे यू क्या है, real part of function, real part होता है, और वी जो होता है वो होता है हमारे पास imaginary part, where u and v are the real and imaginary part of Z. जो फंक्शन है उसके हमारे पास यू जो है रियल पार्ट होता है और वी जो होता है वो इमेजिनरी पार्ट होता है।
अब फिर नेक्स्ट वीडियो हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम नेबरहुड ऑफ जेड जीरो।